Hello everyone welcome to the S.K.Y Shows कैसे हैं आप लोग? Okay I know I know ये थोड़ा सा ऑब्वियस सवाल है, क्योंकि होली के लिए इतना अच्छा लॉन्ग वीकेंड मिला है छुट्टियों का बट इस साल तो होली, बस होली। कोई नहीं नेक्स्ट ईयर सेलिब्रेट कर लेंगे। इस बार टीवी मूवीज़ webseries और पॉपकॉर्न के साथ ही एंजॉय कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों 26 मार्च 2021 को Hotstar VIP पे एक नई webseries लॉन्च हुई है, जिसका नाम है Ok computer. इसे देखकर मुझे सिर्फ और सिर्फ एक ही बात याद आई।
मैं तो थक गई भाई साहब।
ये कहानी Goa में बेस्ड है। Goa सुन के एक्सपेक्टेशंस मत रखिए because reality is often disappointing क्योंकि 2031 में बीच कार्निवल और सी फूड की जगह रोबोट्स होलोग्राम्स और बैटरीज ने ले ली है।
सही पकड़े हैं।
2031 की ये कॉमेडी futuristic sci-fi कहानी एक क्राइम सीन से स्टार्ट होती है, जिसमें एक auto पायलट गाड़ी, जिसका नाम निखिल है, वो एक इंसान को बुरी तरह कुचल देती है। तभी वहाँ एसीपी साजन कुडू की एंट्री होती है। कहते हैं डोंट जज a book by its cover पर ये बुक सॉरी एसीपी तो दिखने में ही खड़ूस इरिटेटेड और ज़िंदगी से त्रस्त है। जी हाँ यकीन मानिए, ये जजमेंट सौ टका सही है। इन्होंने डेड बॉडी को देखते ही उसका नामकरण कर दिया है।
पाव भाजी।
थ्रू आउट द सीरीज वो खुद से इतना ऊब चुके थे कि खुद की कॉमेडी खुद ही खराब कर रहे थे। इनके मोनोलॉग्स डायलॉग्स बहुत अच्छे ढंग से लिखे गए थे और उन्होंने खुद ने भी कैरेक्टर बहुत अच्छे ढंग से पकड़ा था, पर टाइमिंग्स में मात खा गए। सो Vijay verma, जिन्होंने साजन कुडू प्ले किया है, सर बेटर लक नेक्स्ट। वैसे नेक्स्ट टाइम तो मेहनत Radhika Apte को भी करनी पड़ेगी। जी हाँ, इस फिल्म में वो भी है जो लक्ष्मी सूरी का कैरेक्टर प्ले कर रही है, who is an AI officer and CEO of Peter. Peter एक ऑर्गेनाइजेशन है वो protects rights and laws of robotics. अब आपको लग रहा होगा कि राइट्स एंड लॉज तो इंसानों के होते हैं, तो रोबोट्स कहाँ से घुस गए? सो डोंट फॉरगेट, ये 2031 की कहानी है जिसमें रोबोट्स मेजोरिटी में है। यहाँ तक कि घर की विंडोज से लेकर पानी के ग्लास तक सब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। यहाँ तक कि ट्रैफिक पुलिस भी इंसान नहीं, होलोग्राम है। और बातें करने के लिए इंसान की नहीं, कमांड की ज़रूरत है। अजीब दुनिया है ना? एक्चुअली अजीब ही दुनिया है।
क्या बात कर रहे हैं?
इस सीरीज की पूरी कहानी अजीब के इर्द गिर्द ही तो घूम रही है। अजीब देश चला रहा है, लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा है, गेस्ट अपीयरेंस भी देता है, उसके नाम पे मंदिर बनते हैं, लोग उसे भगवान मानते हैं और उससे उम्मीदें भी रखते हैं। यस, दैट इज अजीब। ए जे ई ई बी, अजीब। कौन है ये अजीब? एक्चुअली अजीब एक रोबोट है। Best invention of A I ever with feelings. Yes, अजीब में फीलिंग्स भी थी और इससे इंसान खुश भी था, पर कब तक? उस दिन तक जब तक लोगों ने उसके मरने की दुआएं नहीं मांगी। क्यों?
क्योंकि उसने अपने बारे में सोचना शुरू कर दिया था। उधर अजीब ने देश की बागडोर छोड़ कॉमेडियन बनने का फैसला कर लिया और इधर हाय रे इंसानी फितरत, सर के ताज से पाँव की जूती बना दिया। वन मैन के अलावा अजीब के पीछे दो और लोग थे, ZIP और JJM। ZIP एक कंपनी है जो auto piloted कार्स का टैक्सी बिजनेस चलाती है, जिसका मालिक है CNX, who was the main suspect of murder because Nikhil was the car of his company, जिसने पाव भाजी बनाई थी। और JJM एक संगठन है जो कि anti technology, anti artificial intelligence, anti vaccination है, who just wants to save environment and people from artificial intelligence. JJM के लीडर है Jackie Shroff, who plays Pushpak Shakur. ये सिर्फ बहती गंगा में हाथ धो रहे हैं और उनका सीरीज में एंट्री लेने का एकमात्र मिशन है अजीब को मारना। ये सीरीज सिर्फ तीन चीज़ों से चलेगी, अजीब, अजीब की स्पीच और Kani Kusruti. Yes, Kani Kusruti who plays Monalisa Kaul. डूबते हुए Ok computer को मोनालिसा का सहारा। She is the assistant of Sajan Kuddu and the biggest worshipper of Ajeeb. माशाअल्लाह इनकी कॉमिक टाइमिंग्स मान गए। बेसिकली कहानी है पाव भाजी किसने बनाई, सॉरी मतलब murder किसने किया, CNX ने, अजीब ने, पुष्पक शाकुर ने, या फिर यहाँ कुछ और ही पक रहा है, सॉरी चल रहा है। उसके लिए तो आपको ये सीरीज़ देखनी पड़ेगी। इसको लिखा बहुत अच्छे ढंग से है, आइडिया भी बहुत अच्छा है, पर कहीं ना कहीं एग्जीक्यूशन में मार खा गए। It is a series of six episodes, पर मेरी मानो तो सिर्फ लास्ट एपिसोड देख लेना, सब समझ जाओगे। इस सीरीज़ का कोर मैसेज है कि artificial intelligence is made by humans and it can never harm humans. पर ये सोचने पर मजबूर भी करता है कि क्या हमें सच में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या रोबोट्स की ज़रूरत है? अगर है तो कब, कहाँ, क्यों और किस हद तक? आप भी ये सोचिएगा ज़रूर और फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए स्टे हैप्पी, स्टे सेफ। नमस्ते।